हेलो, गुड इवनिंग। कैसे हैं मेरे प्यारे बच्चों? एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं। मैं राहुल सिंह, आपका ट्रेनर, आपका टीचर। सो बेटा, अभी मेरे दो लेक्चर जो हैं वो मैंने आपके लिए अपलोड किए हैं और आई होप आपको बहुत बहुत अच्छे तरीके से वह समझ में आए। फर्स्ट जो हमने what do mean by accounting के क्राइटेरिया को कंप्लीट किया, देन सेकंड जो लेक्चर था हमने जो उसमें सीखा वह है accounting terms के बारे में सीखा। अब हमारा वहाँ पे चैप्टर वन जो है वो कंप्लीट होता है और उस चैप्टर वन के रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम पैटर्न के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, वह क्वेश्चन मैं यहाँ पर कुछ आपको लेकर आऊँ। कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी हैं जो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूँ, लेकिन कुछ एक दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो मैंने आपको अभी नहीं कराए हैं। तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये मैंने लिखे भी हैं, ये आपको याद भी करने हैं, लर्न भी करने हैं। एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग तो ये इंपॉर्टेंट है ही है, लेकिन आगे चल के अगर आप जब आप सॉफ्टवेयर सीखेंगे, टैली बिजी कोई भी accounting software सीखेंगे तो उसमें आपकी ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। ओके, तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है जो आपके एग्जाम में आता है वो यही पूछा जाएगा आपसे इंटरव्यू के टाइम पे भी, what do you mean by account, what is the meaning of account, account क्या है, लेखांकन से आप क्या समझते हैं, लेखांकन से आपका क्या अभिप्राय है। तो यहाँ पर मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ accounting, लेकिन फिर भी एक बार चीज़ ठीक से समझ लेते हैं। Accounting can be defined as a system of recording and summarizing business and financial transactions and analyzing, verify and report the result. Got it? तो मैंने जो पहले डेफिनेशन लिखवाई है उनको भी आप लिख सकते हो, इसको भी लिख सकते हो, बोथ आर सेम, सबका मतलब एक ही है। चीज़ों को रिकॉर्ड करना, रिकॉर्ड करने के बाद किन को रिकॉर्ड करना, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना। जब फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन प्रॉपर वे में रिकॉर्ड होंगी तो उनको एनालाइज करना आसान होगा, उनको वेरीफाई करना आसान होगा और उनकी रिजल्ट यानी कि उनकी रिपोर्ट जनरेट करना भी आसान होगा। अब यहाँ पर सेकंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो जनरेट होता है वो बेटा यही है हमारा, what is the difference between book keeping and accounting. इसको ध्यान से देखिए, what is the difference between book keeping and accounting. Book keeping का मतलब क्या होता है यहाँ पर और accounting का मतलब क्या है, दोनों अलग अलग हैं, लेकिन इनका एक साथ ही अपने एक कहते हैं ना, एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो एक सिक्के के दो पहलू हैं ये, बुक कीपिंग और accounting दोनों प्रॉपर होना चाहिए जब भी हमारा एंड तक का जो है वो रिपोर्ट्स जो है वो प्रॉपर तरीके से जनरेट हो पाती हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, book keeping and accounting are both essential business functions required for all businessman, यानी ऑल बिजनेस, हर एक बिजनेस में बुक कीपिंग एंड accounting दोनों का बहुत अच्छे तरीके से क्या किया जाता है, यूज किया जाता है हर एक बिजनेस में। Book keeping is responsible for the recording of financial financial transactions, मतलब बुक कीपिंग में क्या किया जाता है, फाइनेंशियल रिलेटेड जितनी भी लेन देन है उनको रिकॉर्ड किया जाता है। ये हमारा काम किसका होता है, बुक कीपिंग का, बस। उसके बाद accounting is responsible for interpreting, Classifying, analysing, reporting and summarising financial data. इसका थोड़ा मैंने हिंदी में भी लिख दिया। तो अब एक चीज आपके माइंड में समझ में आ गई कि बुक कीपिंग और accounting दोनों हैं अलग-अलग, लेकिन दोनों हैं ही एक भी। कैसे, क्यों? क्योंकि अब जब तक बुक कीपिंग नहीं होगा तो आगे accounting का प्रोसेस मतलब ही नहीं बनता। तो ध्यान से, बुक कीपिंग रिस्पॉन्सिबल होता है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए, और Account रिस्पॉन्सिबल होता है interpreting, classifying, analyse, reporting and summarising financial data करने के लिए। Got it? तो देखिए यहाँ पे बही खाता और लेन देन लेखा दोनों सभी व्यवसाय के लिए आवश्यक व्यावसायिक कार्य है। बही खाता पद्धति वित्तीय लेन देन की रिकॉर्डिंग के लिए जिम्मेदार है और लेखांकन वित्तीय डेटा की व्याख्या करना, वर्गीकरण करना, विश्लेषण करना, रिपोर्टिंग और सारांशित करने के लिए जिम्मेदार है। तो दोनों क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में बहुत बार आ चुके हैं हमेशा, और टेस्ट में भी आपके पूछे जाएंगे। इसके बाद देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपसे जो इंटरव्यू के टाइम पे भी पूछा जाता है, और जो बच्चे मेरे 11th class में हैं नॉर्मली दो नंबर में एक नंबर में आपसे नॉर्मली पूछ भी लिया जाता है ये, what do you mean by business organisation. Business organisation से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ पर the terms business organisation refer to how a business is structured, right? किस तरह से बिजनेस क्या किया जाता है, स्ट्रक्चर्ड किया जाता है। The business organisation is defined in the bylaw when the business is formed with the name and contact information of those who own and run the company with their roles defined. Got it? The bylaw state the purpose of the organization and what it does. A sole proprietor, proper, a sole proprietorship does not have bylaw because one person own and control the business. Got it? तो इसको आपको बहुत अच्छे तरीके से याद करना है, बहुत अच्छे तरीके से इसको समझना है। देखिए हिंदी में अगर मैं बात करूं तो व्यापार संगठन शब्द से तात्पर्य है, what do mean by business organisation, it means कि व्यवसाय कैसे संचरित होता है। व्यवसाय यानी कि बिजनेस संगठन को तब परिभाषित किया जाता है जब व्यवसाय उन लोगों के नाम और संपर्क जानकारी के साथ बनता है जो कंपनी को परिभाषित करते हैं, right. ABC private limited, MNC KB private, Raj enterprise, इस तरह से, और अपनी भूमिकाओं को चलाते हैं। बाय लॉ संगठन के उद्देश्य को बताता है और यह क्या करता है। एक एकल स्वामित्व में बायलाज नहीं होता है क्योंकि यह एक व्यक्ति व्यवसाय का मालिक होता है और उसे नियंत्रित करता है। अब सबसे मेन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपसे पूछा ही जाता है, वाई इज accounting नीडेड, हमें accounting की जरूरत क्यों है। तो what is the difference between book keeping and accounting, उससे भी आप इसका क्या कर सकते हैं, कंसेप्ट जो है निकाल सकते हैं, वहां से लिख भी सकते हैं। तो बहुत ध्यान से देखिए, we need accounting because it is the only way for business to grow and flourish.
Accounting is the backbone of the business financial world. ध्यान रखिएगा, बैकबोन वर्ड यूज किया है। The concept of assets, liability and income and the need to reconcile these areas is still the basis for all accounting functions today. Got it? तो ध्यान रखिएगा, एक हमारे बिजनेस में जितना भी हमारा लेन देन हो रहा है, जितना भी हमारा क्राइटेरिया फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हो रही हैं, Assets आ रही है, Assets जा रही हैं, Liability, ये सब सारा का सारा काम किसमें हो रहा है? Accounting में हो रहा है। Got it? तो ये जो क्राइटेरिया था यहाँ तक के हमारे क्वेश्चंस थे। अब देखिए थोड़े सी चीजें जो हैं वो ऑप्शनल है, आइए जरा इनको भी कवर अप करते हैं और इनको बहुत ध्यान से देखना है, बहुत इंटरेस्टिंग है। आइए, which of the following item would not fall under the def-, definition of an assets? Land assets है, बिल्डिंग Assets है, कैश Assets है, ऑनर्स इक्विटी और डेटर। तो डेटर भी Assets है, तो ऑनर्स इक्विटी जो है हमारी वो Assets की डेफिनेशन के अंडर नहीं आता। तो इससे यहाँ से एक क्वेश्चन से आपके पाँच कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो गए। Got it? चलिए second question, accounting means recording of transaction event. Transaction event both A and B, neither A and B. तो ट्रांजैक्शन एंड इवेंट दोनों को क्या करता है, ये रिकॉर्ड करता है। चलिए थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे देखिए थर्ड क्वेश्चन में क्या करा है, which of the following is not an assets. इनमें से कौन सी Assets नहीं है? तो लोन फ्रॉम के हरीश, कैश बैलेंस, डेटर या बिल्डिंग। तो सोचिए लोन फ्रॉम के हरीश, हमने लोन लिया है, हमारे लिए Liability हो गई, Assets है ही नहीं। Got it? Which of the following is a liability. अब इनमें से कौन सी Liability है? तो मोटर व्हीकल हमारी Assets है, कैश एट बैंक हमारी Assets है, क्रेडिटर फॉर गुड्स और मशीनरी, मशीनरी हमारी Assets, Assets है, तो बचा क्या हमारा क्रेडिटर्स फॉर गुड्स, ये हमारी क्या है, Liability है। गॉट इट? आई होप आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है। इस तरह से एक एक नंबर के जो है ये क्वेश्चंस जो है वो आपसे पूछे जाते हैं। नाउ अब इसको देखिए ध्यान से, आंसर फॉलोइंग क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे दो तीन क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम पैटर्न से मोस्ट इंपोर्टेंट, इनको आपके आंसर मैंने ऑलरेडी दे रखे हैं, समझाया भी था आपको। Explain direct and indirect expense को आपको एक्सप्लेन करना है, मेरी प्रीवियस वीडियो देखिएगा, बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा। What is the difference between debtor and creditor, लेनदार और देनदार के बारे में मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। What is the meaning of revenue at the time of sale, तो ये चीजें आपको यहाँ पर इनके आंसर जो है वो खुद देखने हैं मेरी प्रीवियस वीडियो से, और बुक में भी इनके आंसर बहुत अच्छे तरीके से दे रखे हैं। ये तीन क्वेश्चन आपके मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ पर चलिए क्वेश्चन नंबर टू पर चलते हैं। Identify the accounting term in bold. तो यहाँ पे देखिए मैंने ऑप्शंस लिखे हुए हैं, प्रोपराइटर होगा, डेटर होगा, क्रेडिटर होगा, एक्सपेंस होगा, Income होगी, Assets होगी। तो यहाँ पे देखिए कोई पर्सन का नाम है, ठीक है, Drawings it, ये सारी की सारी चीजें किससे रिलेटेड है, हमारे प्रोपराइटर से रिलेटेड है, हमारे, हमारे ऑनर से रिलेटेड है। तो चलिए जरा यहाँ पर जो मैंने बोल्ड कर रखे हैं उनके आंसर आपको देने हैं। चलिए मैं यहाँ पे बताता भी चला जाता हूँ आपके लिए। चलिए महेश, महेश रिप्रेजेंट करता है किसको, पर्सन को। पर्सन रिप्रेजेंट करता है किसको, प्रोपराइटर। तो यहाँ पे महेश जो होगा, Mahesh started business with cash, Mahesh ने कैश लगाकर बिजनेस स्टार्ट किया है। तो महेश क्या है, ऑनर। ऑनर ने अपना ही पैसा अपने बिजनेस में लगाया, तो ऑनर, ये महेश क्या है, एक प्रोपराइटर है, राइट। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सुनील, लेकिन सेंटेंस को पढ़ते हैं, he purchase goods from Sunil on creditor, on credit. तो सुनील से हमने क्या किया है, गुड्स खरीदी हैं। तो सुनील प्रोपराइटर तो है नहीं, डेटर भी नहीं है, एक्सपेंस भी नहीं है, Income भी नहीं है, Assets नहीं है, तो हमारा क्या बचा, ये क्रेडिटर। तो ये क्या है हमारा creditor. Okay, he sold goods on credit to Meera. तो मीरा को हमने उधार माल बेच दिया, तो मीरा हमारी क्या होगी, सन्ड्री डेटर। एग्जैक्टली आपने बिल्कुल सही कहा। टेलीफोन बिल फॉर कंपनी, अब देखिए टेलीफोन बिल पे किया नहीं है, टेलीफोन बिल हमें पे करना बाकी है, मतलब टेलीफोन बिल हमारा क्या है, ना तो प्रोपराइटर ना डेटर ना क्रेडिटर। अब एक्सपेंस होगा या Income होगी, तो ये क्या है हमारा एक्सपेंस है। Got it. Commission receive, ठीक है, तो कमीशन क्या है, अब देखिए प्रोपराइटर भी नहीं है, डेटर भी नहीं है, क्रेडिटर भी नहीं है, एक्सपेंस, Income या Assets, तो हम क्या है, कमीशन रिसीव, कमीशन क्या हुई है, हमें रिसीव हुई है, तो ये हमारे लिए क्या हो गई, Income हो गई। Got it. इसके बाद कार परचेस फॉर बिजनेस, तो कार की अगर हम बात करें तो कार क्या रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा, कार हमारा क्या है, एग्जैक्टली बिल्कुल सही, हमारा Assets है। इसके बाद कंप्यूटर सेम एज Assets है हमारी। इंटरेस्ट पेड, इंटरेस्ट क्या है हमारा, बिल्कुल हमारा एक्सपेंस है। Got it. इंटरेस्ट रिसीव हमारी क्या है, Income है, बिल्कुल सही आपने पहचाना। प्रिंटर, प्रिंटर क्या है बताइए, बिजनेस में यूज होता है, बिल्कुल प्रिंटर हमारा क्या है, शाबाश, Assets है हमारी। एडवर्टीजमेंट, खर्चा कर दिया, क्या कर दिया, खर्चा कर दिया, तो ये क्या है हमारी, बहुत बढ़िया शाबाश, ये एडवर्टीजमेंट क्या है हमारी, एक्सपेंस है। बिजनेस में एडवर्टीजमेंट पे क्या किया जाता है, खर्चा किया जाता है, ठीक है। इसके बाद बैंक, बैंक Account क्या है हमारा, Assets है। Got it. तो यहाँ पर बहुत सारी चीजें जो आपने देखी यहाँ पे कवर की। अब अगला चलते हैं, यहाँ पे अगला समझते हैं। आइडेंटिफाई द टर्म्स, टर्म्स को आइडेंटिफाई कीजिए। देखिए सैलरी पेबल, ये आउटस्टैंडिंग क्या होगा हमारे लिए, करंट Liability, बिल्कुल। इंटरेस्ट रिसीव या एक्रूड, ये मैं आपके लिए छोड़ दे रहा हूँ। Income होगी, चलिए बता देता हूँ। लोन टेकन, राइट, तो क्या है हमारी ये लोन हमने दिया है, सोचिए लोन गिव किया है, गिव लोन टेकन, सोचिए क्या होगा, लोन तो हमारी Liability होती है, ठीक है, तो क्या हो गया हमारा ये Liability हो गया। अब देखिए यहाँ पे इसी से रिलेटेड दो चीजें और दे दी मैंने, लोन टेकन फॉर सिक्स मंथ और लोन टेकन फॉर टू ईयर। तो सिक्स मंथ्स, एक मंथ से पहले, तो ये क्या हो गया हमारा, सोचिए क्या होगा, एग्जैक्टली, ये हमारी करंट Liability हो गई और इसको बात करें तो हमारी ये लॉन्ग टर्म Liability होगी, नहीं ये शॉर्ट टर्म Liability और ये हमारी long term liability. Goods purchase for business, business के लिए गुड्स परचेज किए हैं तो क्या टर्म्स होगी बताइए हमारी? एक्सपेंस, शाबाश। Goods purchase for household, तो हाउस होल्ड के लिए ये मैं आपके लिए छोड़ दे रहा हूं, बताइएगा इसको कमेंट बॉक्स में। डिस्काउंट रिसीव, ये भी मैं आपके लिए छोड़ दे रहा हूं, बिल्कुल सिंपल है। Discount paid expense, LTP paid expense, household expense, right, ठीक है। Introduction of money into business, इसको बताइएगा। Taking money out of the business, इसको बताइएगा। और Assets में से Liability अगर माइनस कर देते हैं तो क्या होता है ये आपको बताना है। गॉट इट? तो ये स्पेशली मैंने आप ही के लिए बनाया था, लेकिन फिर भी इसमें से एक दो मैंने आपको बता दिया है, लेकिन ये आपके लिए होमवर्क है, जिसका हो जाए मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि ये मैंने कर लिया है। गॉट इट? चलिए इसके बाद थोड़ा सा और आते हैं। देखिए सेम यही चीज़ है। अब इस वाले असाइनमेंट्स में से आपको मुझे बताना है Capital किसको इंट्रोड्यूस करते हैं, proprietor, interest receive, income, rent receive, income, drawing, proprietor, Ram sub customer, Mahesh supplier, ये मुझे संडे डेटर क्रेडिटर आपको बताना पड़ेगा, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। एसबीआई किससे रिलेटेड, बैंक, बैंक ये एसेट से related, goodwill, assets, patents, assets, furniture assets, machinery assets, cash current asset यानी Assets, लोन, लोन क्या होगा हमारे Liability, आउटस्टैंडिंग हमारी Liability, प्रीपेड हमारा बिल्कुल क्या है हमारा Assets, शाबाश। तो ये कुछ मैंने यहाँ पे आपके लिए डाला था, हंड्रेड परसेंट ये हमारे जो है वो एग्जाम में आते हैं, पूछा जाता है, तो इसको बहुत अच्छे ध्यान से आपको करना है बेटा। और नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर टू स्टार्ट करेंगे, जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा चैप्टर है। तो चैप्टर वन जो है ये तीन पार्ट में आपका जो है वो फिनिश हुआ है। पहले मैंने आपको Account समझाया, फिर उसके accounting टर्म समझाए, बेनिफिट समझाए, सोर्सेज समझाए। यहाँ पर मैंने आपके लिए क्या है कुछ क्वेश्चंस वगैरह डाले हैं, तो इनकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। देन नेक्स्ट वीडियो में हम क्या स्टार्ट करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे अपना चैप्टर टू, जो कि किससे रिलेटेड होगा, Account से रिलेटेड, जिसमें हम कंसेप्ट्स पढ़ेंगे और भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे। तो यहाँ इतना ही अभी क्राइटेरिया हमें कवर करना है चैप्टर वन में। जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक बेटा सब्सक्राइब नहीं किया है, जो मेरी पहली फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे मुझे इलेवंथ क्लास का पूरा का पूरा जो कोर्स है वो कंप्लीट कराना है। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आप जुड़िए मेरे चैनल से, अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वीडियो देख लेते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नई नई वीडियो जो भी मैं डाल रहा हूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच जाए। Thank you, thank you for watching my video. Have a nice day बेटा, टेक केयर।